नमस्कार friends, wonders of India YouTube channel में एक बार फिर से आप सबका हार्दिक स्वागत है। फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने पूर्व में भी जिक्र किया था कि भारत की धरती सदियों से रहस्य व रोमांच से भरी पड़ी है। बस ज़रूरत है उस नज़रिए की जो उसे तलाश खोज सके। तो दोस्तों, आज हमने रहस्य रोमांच से भरपूर भारतीय कला का एक ऐसा अनोखा वाकया लेके आया हूँ जिसे जान समझकर आप अपने दांतों तले अंगुली दबा लेंगे या फिर कहेंगे, ओ माय गॉड, क्या बात है, अद्भुत कलाकृति आदि आदि। पर दोस्तों, मैं इस सफ़र पर आगे बढ़ूं इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो की पूरी सच्चाई व रहस्य जानने के लिए आपको बिना स्किप किए हुए इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखना होगा। एक बात और, यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर दबा लें, क्योंकि आपके एक क्लिक से हमारा मनोबल हाई होता है और हम नई ऊर्जा एवं स्फूर्ति के साथ आपके समक्ष नई नई चीज़ों को लाने के लिए आतुर रहते हैं। अब दोस्तों, मैं आता हूं मेन टॉपिक पर। भारत में कला को ईश्वर की रचना अति प्राचीन काल से ही माना जाता रहा है, इसलिए कोई भी कला एक दूसरे से श्रेष्ठ नहीं कहा जाता। भारत के वास्तुशिल्प एवं मूर्तिकला की जड़ें भारतीय सभ्यता के इतिहास में बहुत दूर दूर तक गहरे से जमी हुई हैं। भारतीय मूर्तिकला आरंभ से ही यथार्थ रूप लिए हुए हैं, जिसमें मानव आकृतियों में प्रायः पतली कमर, लचीले अंगों और एक तरुण और संवेदनापूर्ण रूप से अन्य अंगों को चित्रित किया जाता है। भारतीय मूर्तियों में पेड़ पौधों और जीव जंतुओं से लेकर असंख्य देवी देवताओं को चित्रित किया गया है। भारत की सिंधु घाटी सभ्यता के मोहनजोदाड़ो के बड़े बड़े जलकुंड प्राचीन मूर्तिकला का एक श्रेष्ठ उदाहरण है।
फ्रेंड्स, भारत में मूर्तिकला की कई शैलियों का विकास हुआ है, जिसमें गांधार कला शैली, राजस्थानी कला शैली आदि प्रमुख हैं। कुल मिला के भारत की एक दीर्घ मूर्तिकला परंपरा रही है, जिसकी खोज नवपाषाणिक संस्कृतियों में की जा सकती है। कुछ ऐसी ही खोजें मैंने उत्तर प्रदेश के मिर्ज़ापुर जनपद की हलिया ब्लॉक के अंतर्गत आने वाले गांव कोटार में अदवा नदी के मध्य में बने कोटारनाथ धाम में की है। फ्रेंड्स, यहाँ पर शिव मंदिर के सामने तथा उसके आसपास हजारों ऐसी पाषाणकालीन मूर्तियाँ हैं जो Khajuraho की मूर्तिकला को भी पीछे छोड़ देती हैं। कठोर पत्थर पर बनी ये मूर्तियाँ इस बात की द्योतक हैं कि यहाँ कभी Khajuraho की तरह ही भव्य मंदिर हुआ करता था और उनमें ये मूर्तियाँ चिपकाई अथवा रखी गई थीं। मिट्टी के नीचे दबी व कुछ ऊपर रखी मूर्तियों को गौर से देखा जाए तो यहाँ की कुछ मूर्तियाँ Khajuraho की कामसूत्र की मूर्तियों को भी मात देने वाली हैं। इससे एक बात और पुष्ट होती है कि कोटारनाथ धाम की जो मूर्तिकला है वो शायद Khajuraho की मूर्तिकला के समकक्ष है अथवा या फिर उससे भी ज़्यादा प्राचीन है। इस पर पुरातत्वविदों को गहन शोध करने की ज़रूरत है। एक बात और, कोटारनाथ शिव मंदिर के आसपास कई ऐसे शिलालेख भी हैं जिस पर प्राचीन भाषा में कुछ लिखा गया है, पर वह भाषा कौन सी है यह नहीं पता। अगर यह भाषा पढ़ ली जाए तो यहाँ की सभ्यता व संस्कृत का ठीक-ठीक आकलन किया जा सकता है। फ्रेंड्स, मुझे उम्मीद है कि आप सबको हमारी यह खास प्रस्तुति अच्छी लगी होगी। बहुत जल्द हम फिर एक ऐसे ही नए रोचक व उपयोगी मैटर के साथ हाजिर होंगे। तब तक के लिए नमस्कार।